Hi honey bees, welcome to coffee bees. और टाटू के बिल्ले प्यारू का व्लॉग मैंने देखा। अच्छा जी, आप लोगों ने नोटिस करा कि खाली मैंने ही किया कि ये जो बाजी है, यानी कि जो हुक्साना बाजी है वो और टाटू अब जो है ऐसा लग रहा है कि दोनों बहनें हैं, छोटी बड़ी बहनें। मतलब फुकसाना बाजी जो है वो दुबली हो गई कि टाटू थोड़ी हृष्ट पुष्ट हो गई, मुझे समझ नहीं आ रहा है। फ्रेंड्स ऐसी बात मत करो, आपको तो पता ही है फ्रेंड्स हमारी मेडिसिन चल रही है, तो मेडिसिन खाने में से तो ऐसे हो ही जाते हैं फ्रेंड्स। हालांकि हम जो है पूरी रात जागते पूरी रात खाते वो बात अलग है, लेकिन फ्रेंड्स मेडिसिन खाने से ऐसा हो जाता है, इंसान फूक जाता है। क्यों ऐसी बात करते हो, हम तो थोड़ा सा ही खाते हैं, हम तो नींबू पानी भी पीते हैं गर्म कर करके शहद के साथ, तो ऐसे बात मत किया करो फ्रेंड्सू। एक तो घबराहट हो रही है, दो दिन से maudaha आ गए, आपको तो पता ही होगा कि हमारी क्या हालत हो जाती है। हमने पांच बार तो अम्मी को मिस कर लिया कि हमारी अम्मी के साथ ये करेंगे वो करेंगे, प्लॉट में आएंगे, तो फ्रेंड्स बहुत घबराहट होती है। ओके टाटू। अच्छा gutka king वैसे तो मुझे थोड़ा सा भी पसंद नहीं है, लेकिन भाई gutka king जो है बहुत ज़्यादा खुश है अपने घर जाकर। ऐसा लग रहा है कि ऐसा लग रहा था ना, जब इतनी उसकी आवाज़ से पता चल रहा था जब उसकी मम्मी आती है वो rasgulli को हग करने के लिए। <laughs> सबसे पहले तो वो इंसिडेंट बहुत फनी था। Rasgulli देखो कितना ज़्यादा हिचकिचाहट थी उसके चेहरे पर कि भाई है ना, अभी आई है मेहमान की तरह और चली भी जाएंगी, तो उसकी सास ने भी एकदम ठंडा रिएक्शन दिया। अब ये बात भी जो है ना मुझे उसकी सास की पसंद आई कि वो जो घबराहिम्स है उनकी तरह फेक नहीं है कि भाई किसी भी चीज़ पे हाँ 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 बहुत अच्छा है, हाँ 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 बहुत खूब है, ऐसा नहीं, जैसे तुम हो वैसे ही वो दिखा रहे, तो एक बहुत अच्छी बात है ना। कुछ भी फेक नहीं कर रही कि हाँ बहुत खुश हो गई बहू रानी के आने की वजह से, ठंडा रिएक्शन दे दिया, ज़बरदस्ती के <laughs> गले लगा लिया। उससे ज़्यादा तो फुकसाना बाजी खुश थी, फुकसाना बाजी भाई अपना है उनका, सूट वूट मिल जाएंगे तो फुकसाना बाजी खुश थी, गरीब है तो भाई, भाई सूट वगैरह मिल जाएंगे, जिस वजह से खुश है कि मालकिन आ गई। लेकिन rasgulli की सास का रिएक्शन <laughs> देखकर जो है ऐसा लगा कि मुझे तो पता ही था, <laughs> इसीलिए तो मना कर रही थी कि अपनी मम्मी की तरह जो है बच्चे को उड़ा के ले गई मेरे, है ना। तो gutka king जो है वो कहता कि अंदर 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 मिलते हैं। उसकी माँ बेचारी एक्साइटेड थी कि भाई छोड़ मुझे, मुझे अपने बेटे से मिलना, लेकिन गुटकू कहता है नहीं नहीं अंदर चलो अंदर मिलते हैं ऐसा करके। खैर गुटकू भाई हैप्पी तो है, ये तो है, और वो खुद बोल रहा था कि अब मैं आज़ाद परिंदा हूँ, तो बोलते अभी उसको ना गुस्सा तो बड़ा आ रहा था, वो जो एक्सप्रेशन देती है ना भैंसना पोदड़ा जो मैं जैसे कि बोलती हूँ वो देना था, लेकिन ज़बरदस्ती का फेक एक्टिंग करी थी हाँ चले जाओगे ऐसा करके, चल झुट्टी सब पता है। अच्छा इस आठ साल की बच्ची को घबराहट होती क्या अकेले रहने में, मतलब नीचे सास है, सब लोग है ना, वो फुकसाना बाजी है, सब लोग है, वहां पे भी तो जाके वो रह सकती है, लेकिन नहीं, लहर को बेचारी को बुला लिया क्योंकि वो उसका तय है, अगर मुंबई में है तो पिज्ज़ा नान और यहाँ है तो ये लहर और उसकी बहन हुमैसा, ठीक है, ये दोनों को परेशान करना, ये इसका फिक्स है काम। सुबह उसकी एग्ज़ाम थी फिर भी वो वहाँ पे आई, और गुटका कुमार आया होगा लगभग रात के दो ढाई बजे, तो बोल रही थी कि हम दोनों एक डेढ़ घंटे से बाहर बैठकर बातें कर रहे हैं। अब जो बाहर बैठकर बातें कर रहे हैं या तो उसके साथ है तब उसका टाइम वेस्ट हुआ, और फिर मॉर्निंग में उसकी एग्ज़ाम थी, पूछा तो बोला कि अच्छे से नहीं मैं दे पाई। कैसे दे पाएगी, मॉर्निंग में एग्ज़ाम था और आधी आधी रात तक तो जग रही थी, है ना, नींद आती होगी उसको, और पढ़ाई।
खैर तो ये rasgulli का तय है भाई, ये सबका फ्यूचर खराब कर देगी। खुद तो पढ़ी लिखी नहीं है, खुद तो खैर मैं जैसे हमेशा कहती हूँ ना कि कुछ लोग होते हैं, ठीक है, मानते हैं कि उसने बीसीए किया होगा, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं, मेरी भी एक दोस्त है ना जिसको तुम बेसिक सवाल पूछोगे ना नहीं आता होगा उसको, क्या ही ग्रेजुएशन करके फिर रिसेप्शनिस्ट की जॉब करते हैं, दस हज़ार कमाते हैं, सोचो खाली। तो आ, खाली डिग्री मिल जाती है रट्टा मार मार के ना पढ़ाई करते हैं सब, ये जो भी आते हैं चैप्टर उसके बारे में पढ़ाई करते हैं, लेकिन बाहरी कुछ नॉलेज नहीं रहता। तो सेम ये टाटू का है, चलो उसने बीसीए करा भी होगा लेकिन स्किल या नॉलेज उसको ज़ीरो है। तो सेम वो अपनी बहनों के साथ भी कर रही, पिज़्ज़ा के साथ तो उसने ऑलरेडी कर दिया है, क्योंकि पिज़्ज़ा का आईक्यू लेवल देखकर मुझे समझ आ रहा है भाई जिसको बेसिक चीज़ें नहीं पता तो है ना। और लहर के साथ भी सेम करेगी। एक तो अच्छी बात है कि भाई ये ज़्यादातर मुंबई रह रही है, तो लहर का जो है भाई उस स्टडी पे ज़्यादा फोकस रहेगा और उसके जो है करियर पे ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा नहीं। खैर तो ये कोई आठ साल की बच्ची है जो अकेले नहीं रह पाएगी, और अकेले तो बहुत कुछ करा है खैर इसने, लेकिन अकेले रहने में घबराहट होती है, Ghabrahat queen झूठी। वैसे घबराहट तो होगी है ना कि भाई कांड ऐसे कर रखे पास्ट में, किसी की जान गई है टाटू की वजह से, तो भाई घबराहट तो होगी। और ये जो उनकी सास है, सब लोग कमेंट सेक्शन में लिख रहे थे कि भाई उसकी सास का ठंडा रिएक्शन था, ये था वो था, कुछ नहीं थे, वो इतना कुछ करती है फिर भी जो है वो आ, ऐसे रिएक्ट करती है। देखो उनकी सास को देखकर नहीं लगता कि वो लोग लालची है भी, वो लोग जो है अपना खेती बाड़ी उनके पास है, और भाई जो भी नीपज आती है ना, गुजराती में तो नीपज बोलते हैं, जो खेती से नीपज आती है, हम लोग का भी जो ज़मीन है हम लोग आधे में देते हैं। तो भाई उनको मुझे नहीं लगता कि कोई कुछ भी परेशानी होती है ना, अगर ये टाटू ना भी होती तो उनको कुछ खास दिक्कत होती नहीं, लेकिन हाँ ये टाटू जी को बहुत होती है, क्योंकि मुझे लगता है ना सब लोग एक बोलते हैं कि इस बेरोजगार से शादी क्यों करी है, gutka king है, ऐसा है वगैरह वगैरह। लेकिन बहुत बार क्या होता है ना कि भाई तुम्हारे पास पैसे आ जाए, सब कुछ आ जाए, तुम चाहे करोड़पति भी बन जाओ, लेकिन जो तुम्हारा नेटिव प्लेस है या तो जिस तुम शहर से या जिस गांव से बिलोंग करते हो, शहर में तो खैर किसी को किसी की कोई पड़ी होती नहीं, गांव में ये सब बहुत ज़्यादा होता है। तो तुम चाहे करोड़पति भी हो, अगर तुम्हारे पास में कुछ ऐसा हुआ है या तो तुमने कुछ ऐसा किया है जिस वजह से लोग जो है गांव के वो तुम्हारी रिस्पेक्ट नहीं करते कि भाई ठीक है करोड़पति है लेकिन ऐसा इंसान इंसान बहुत कुत्ता है, <laughs> ठीक है। तो शर्मिली जी के तो किस्से फेमस ही है कि भाई उनकी सास जो है बेचारी जब मर गई थी, जब वो दिख, दिखता भी नहीं था और अपने बेटे का नाम ले लेकर बेचारी रोती थी कि इब्बू आओ की ना, इब्बू आओ की ना, तभी भी ना तो जनाब गए थे, ना शर्मिली जी गई थी, ना पप्पा जी गए थे। अब जनाब ने एक्सक्यूज़ दिया था कि उनके पापा जो थे वो एडमिट थे, उनकी सर्जरी हो रही थी। अच्छा पापा की ये सर्जरी हो रही थी कुछ टाइम के लिए ना, उससे पहले भी तो वो बोलते ही होंगे ना बुढ़ी माँ है, कभी भी उन जिक्र तक नहीं किए इन लोगों ने अपने ब्लॉग में, तो भाई ये तो दर्शाता ही है। प्लस जनाब, अब जो जनाब की भी जो शादी हुई है वो भी सबको ही पता है कि क्या सीन था, है ना।
तो ये चाहे हीरो है चाहे हीरोइन है, लेकिन ये मैडम का जो पास्ट था उसके बारे में भी सबको पता होगा कि भाई ऐसा ऐसा सीन था, मासूम रिश्ते को छोड़ा हुआ है, प्लस ये जो शादीशुदा थे फिर भी चक्कर वक्कर चलाया, तो भी अब जितना भी जनाब कर ले, बैंड बाजा ढोल से अपना स्वागत करवा ले, हकीकत तो गांव वालों की नज़र में तो यही है। और मैंने देखा भी था, दे, देखो मैं ये सुनी सुनाई बात ही होती है ना तो मैं ट्रस्ट नहीं करती थी, बट जब rasgulli की शादी हो रही थी ना, जनाब का welcome कर रही थी मैडम, भाई उसी दिन ये लोग मेरी तो नज़र से उतर गए थे। कौन ऐसा करता है, शादी rasgulli की है लेकिन जनाब आए, मेरा पिया घर आया, राम जी, राम जी का नाम लिया था उस दिन लिया था, पिया घर आया था जब, तो ढोल नगाड़ों से जनाब का स्वागत किया गया। और स्वागत में अगर कोई रिस्पेक्ट करता तो पूरा गांव होता ना कि भाई नहीं, इसने तो अपना नाम रोशन किया है गांव का, ये इतना बड़ा टीवी एक्टर है वगैरह वगैरह, व्लॉग में भी इस, इसके जो है लाखों में व्यूज आते तो पूरा गांव इकट्ठा होता था अगर उन, उनके जो है कर्म कांड कुछ अच्छे होते तो। लेकिन वहाँ पे कोई भी नहीं था, वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ जो है चंगू मंगू, उनकी खालाएं और पिज्ज़ा नान, यही जो भी घर घर के जितने भी लोग हैं वही सब थे, बाकी कोई नहीं था। प्लस अगर शादी की भी बात किया जाए तो इनकी तरफ से बहुत कम लोग हुआ करते थे। और gutka king की जब बारात आई थी ना, उसमें भाई बहुत ज़्यादा लोग आए थे, तो क्लियर था कि ये जो टाटू है वो जनाब और शर्मिली जी की जो रेप्यूटेशन है, जो कि बोलते हैं कि हम जड़ों से जुड़े हुए हैं, जड़ों से जुड़े हुए हो, गांव <laughs> गांव जब जाते हैं तब दिख जाता है है ना, कितना सम्मान होता है। और दूसरा, ना तो उनको शायद से कोई शादियों में बुलाता है और ना ही शायद ये लोग जाते हैं, क्योंकि भाई बुलाना ही अब तो छोड़ ही दिया होगा, कभी कहीं पे भी जो है उनको जाते आते दिखा नहीं है। मुंबई में भी बहुत कम जगह ये लोग जाते हैं। तो आ, एक वो जो था ना कि कहीं ना आना जाना, कोई जो बुलाता नहीं है, वो rasgulli को बुलाने लगे gutka king की वजह से, क्योंकि वो अभी फैमिली मेम्बर है, तो rasgulli को देखो हर जगह अब जाती है gutka king एंड फैमिली के साथ। तो ये भी एक रीज़न था कि rasgulli ने गुटकू से शादी करी। प्लस maudaha में जो है एक गई हुई जो रिस्पेक्ट है वो भी वापस। फ्रेंड्स ऐसी बात नहीं है, कितनी बार आपको बताए कि हमने गुटकू से इसीलिए शादी की थी मोहब्बत के खातिर। गुटकू हमारा रिचार्ज कराया करते थे फ्रेंड्स, भाई भाभी तो थे लेकिन भाई भाभी से मांगना अच्छा नहीं लगता था ना। और भाभी भी फिर तो थोड़ी चौड़ा में चौड़ी होने लगी थी क्योंकि पूरी फैमिली आ गई थी, तो भाभी ने बोला था कि मैं कितना करूँ कितना करूँ, ऐसा बोलती थी फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स वो हमारा रिचार्ज करा था जिस वजह से हमने शादी करी फ्रेंड्स। तो रिलेशनशिप और भी तो होते हैं फ्रेंड्स, दो तीन और थे। तो गुटकू ने जो बोला कि ठीक है सालू सब सब सह लूंगा। फ्रेंड्सू सॉरी, ये तो अम्मी की आवाज़ है फ्रेंड्सू, क्योंकि हम मम्मी को बहुत मिस कर रहे हैं इसीलिए। ओके टाटू। अच्छा फिर जब वो किचन में जाती है ना तो gutka king कहता है कि अब तुम्हें जो है खाना <laughs> बनाना पड़ेगा, लग जाओ काम पे। तो बोलती आज तो हमें कुछ समझ नहीं आ रहा है, कल से हम बनाएंगे।
<laughs> अच्छा बोल तो ऐसे रही थी कि जैसे कल से छप्पन भोग बनाएगी, बहुत बड़ी शेफ है तो कल से छप्पन भोग बनाएगी, सब पता है। अब ना वो जो मुंबई में करती है ना कि जो पेटी खाला है वो सब कुछ कर देती है, लेकिन क्रेडिट ये ले जाती है। तो अब यहाँ पे क्या करेगी, फुकसाना बाजी को तो सूट वूट दिलाई देती है, तो फुकसाना बाजी अब उनकी टीम मेंबर है, फुकसाना बाजी सब कुछ बनाएगी लेकिन क्रेडिट पूरा टाटू ले लेगी। तो इसको ये सब जो है ना चालाकियाँ बहुत खूब आती है। अच्छा ये ना आप जानबूझ के कर रहे हैं, पता है कि वो इबादत कर रही हो, नमाज पढ़ रही है, दिखा रही है, क्योंकि भाभी जान पे जो है उसके सवाल उठ रहे थे कि मैडम जी जो है नमाज वगैरह नहीं पढ़ती। हाँ भाई समझ गया कि तुम बहुत ज़्यादा जो है रिलीजियस लड़की हो, अभी <laughs> हो गया हो गया, ठीक है। खैर एक और बात जो कि मुझे अच्छी लगी वो थी कि gutka king का, gutka king की जो फैमिली है वो सब कुछ अच्छे से मैनेज करके रखते हैं। प्लस उनके घर का खाना देखो एकदम सादा और सिंपल, दूधी फिर दाल भात, सादा सादा सब्जी एकदम, ना तेल ज़्यादा ना तला भुना ज़्यादा जो थे उनकी इफ्तारी में फ्रूट्स थे। फ्रेंड्स इसीलिए तो हमें जो है अम्मी की बहुत याद आ रही थी, अकेले अकेले चाय पी रहे थे। मिसिंग you अम्मी, मिसिंग you पेटी खाला, आपके तले हुए भजिए के बिना हमें अच्छा नहीं लगता है, हमें यहाँ बहुत घबराहट हो रही है। यहाँ जो है एकदम सादा सात्विक खाना खिला रहे हैं, हमको नहीं अच्छा लग रहा है, हम मिसिंग मिस कर रहे हैं भाभी के तले भुने गुलगुलों को, डेढ़ किलो तेल वाले अचारी मटन को, बहुत याद आ रही है टाटू। अच्छा ये भालू अप्पी जहाँ पे भी जाती है ना वहाँ पे रिनोवेशन शुरू करा देती है, खाली अम्मा के घर के अलावा। खैर और ये क्या एक्सक्यूज दे रही थी कि फ्रेंड्सू हम अम्मा का घर इसलिए नहीं रिनोवेट करा रहे क्योंकि ज़्यादातर तो वो मुंबई में ही रहती है। अब देखो ज़्यादातर तो तुम भी मुंबई में ही रहती हो, तो ये डेढ़ साल में दूसरी बार रिनोवेशन करा रही है और इतनी बेशर्म है कि प्राउडली बता रही थी ये। और इसकी भाभी दोनों को मुझे समझ नहीं आता। इसकी भाभी जो है ना मिक्सी, क्योंकि दो साल हो गए तो बोले थी <laughs> दो साल हो गए, दो साल। अरे भाई मिक्सर दस दस साल चल जाता है, दो साल क्या होता है। और रिनोवेशन डेढ़ साल के बाद करा रही तो बोली गुटको डेढ़ साल हो गया है। अरे किस क्या मैं इसको बोलूँ, सच में मुझे कभी कभी बहुत मैं कंट्रोल करती हूँ अपने आप पे कि बस कर जा भाई बस कर जा। तो डेढ़ साल में वापस से रिनोवेशन करा रही हूँ, वो भी कि डेढ़ साल हो गए। अरे बहन डेढ़ साल हो गए तो क्या हो गया, क्या खराबी थी उसमें। लेकिन हाँ यही होता ना कि कंटेंट maudaha हमें रहता नहीं है, तो क्या करेंगे, रिनोवेशन कराएंगे, फिर वही कि दीवार पे ये कलर लगाया, ये फिर बाहर जाने को मिलेगा, मेन रहता है कि आज ये पर्दा लिए, या आज ये लिया, या आज ये सोफा लिया, वगैरह वगैरह। तो दस धक्के खाएगी बाजार के और दिखाएगी। फिर कानपुर मार्केट में फ्रेंड्सू यहाँ तो नहीं मिलता, आपको तो पता ही होगा, तो कानपुर निकल लेगी, फिर लखनऊ निकल लेगी कि फ्रेंड्सू यहाँ कुछ नहीं होता तो हमें लखनऊ जाना ही पड़ा, क्या करें अब छोटी सी गाँव है तो। तो ये बहुत चालू है, पैसा तो पैसों का कोई कमी है ही नहीं, जितना रिनोवेशन में खर्चा होता है वो एक व्लॉग से ही निकाल लेगी पूरा खर्चा, है ना। तो पैसों की तो कोई कमी नहीं है। भालू अप्पी को बाहर का कंटेंट चाहिए, मेन रहता ही है। अब तो इतने रिपीटेटिव व्लॉग रहते हैं और प्रेडिक्ट भी इंसान कर लेगा कि चार चीजें होगी, बाहर का खाना, सूट, रिनोवेशन और जो बच्चों को एक्सप्लॉइट करती है। अब लहर या तो पिज्ज़ा, लहर पिज्ज़ा नान। अब नान तो भाई ज़्यादा हत्थे नहीं चढ़ता, नान बड़ा स्मार्ट है, नान ब्रांडेड चीज़ें ही लेता है, लेकिन पिज्ज़ा जो है थोड़ी सी rasgulli 2.0 है तो वो बहकावे में आ जाती है। खैर अब ये लोगों को क्या इन्फ्लुएंस कर रही है कि फिजूल खर्ची करो, सौ तरीके फिजूल कर, खर्ची करने के सौ तरीके सिखा रही है। जैसे कि बहुत सारे लोग जो है सेल्फ इम्प्रूवमेंट के सौ तरीके सिखाते हैं ना, ये फिजूल खर्ची कैसे करें उस चीज़ के जो है सौ तरीके सिखाते हैं। अच्छा एक और उनकी जो ऑडियंस है वो मैं कमेंट सेक्शन अभी चेक कर रही थी, तो वहाँ पे बहुत सारे लोग ये बोल रहे हैं कि जो लोग बोल रहे हैं वो चाहे maudaha रहे चाहे मुंबई रहे उसकी मर्जी, वो चाहे रिनोवेशन कराए चाहे जो करे वो उसकी मर्जी, आप लोगों का क्या जाता है या आप लोगों के बाप का क्या जाता है, ऐसे कमेंट है बहुत सारे, ठीक है। तो भाई वो लोग चाहे जो भी कमेंट करें <laughs> तुम्हारा क्या जाता है भाई, तुम लोग इतने क्यों ऑफेंड हो रहे हो? तुम्हारे घर पे महीने का कुछ राशन वगैरह भराती है क्या rasgulli, जो इतना ज़्यादा बुरा लग रहा है उनके बिहाफ पे? और भाई मैं अभी तक मुझे समझ ये नहीं आया कि पेटी खाला को क्यों लाया गया है। पेटी खाला बेचारी वहाँ रहती थी अपने बच्चों के साथ, जो है फेस्टिवल सेलिब्रेट करती थी, लेकिन नहीं, ये जितनी ईर्ष्याली है ना उससे महा ईर्ष्याली इसकी मम्मी है। उसकी मम्मी को भी बहुत ज़्यादा ईर्ष्या है पेटी खाला से। देखा ही होगा, मैंने तो देखा था आइस चैलेंज में, और दूसरा कि भाई वो जब लोग सूट लेने जा रहे थे ना ओबरॉय में, तब बोली थी बेटा शायरी कौन बनाएगा, क्या इफ्तारी कौन बनाएगा, इफ्तारी ही तो बनानी पड़ेगी बेटी को, इसलिए घर पर रखेंगी। तो तभी मुझे समझ आ गया था कि भाई इतनी ईर्ष्या किसी को कैसे हो सकती है, खुद की बहन के लिए है। तो पेटी खाला क्यों भाई सेलिब्रेट करे फेस्टिवल जब शर्मिली जी जो है उनकी बेटी maudaha जा रही है, तो उनको भी जो है भेज दो उनके साथ, इक्वल हिसाब होना चाहिए, है ना। दोनों माँ बेटी सेम टू सेम जलन खो रहे हैं। बेचारी वो जो बुढ़ी अम्मा है वो और पेटी खाला दोनों को ही आना पड़ा, क्योंकि ये rasgulli को कंपनी देने के लिए। प्लस मैंने बोला था ना, अब देखो अब कल के व्लॉग में पेटी खाला के घर भी जाएगी, पेटी खाला उनके घर आएगी, तो व्लॉग के चक्कर में, व्लॉग के चक्कर में है ना, पेटी खाला सिसकियाँ लेकर रो रही थी, हाई लगेगी तुम्हें उसकी, नालायक कहेगी। और फिर जो है वो करती है कि ये हो जाए वो हो जाए। अच्छा तुम बोलना तो नहीं चाहिए, लेकिन ये जो आ, उसकी बुढ़ी अम्मा प्रे करती रहती है कि तू तो है एक दही दे दही दे दे। अब जो आ, माँ बनने के लिए प्रे करवा रही है वो खुद जो है एक माँ को रुला कर उसके बच्चे को अलग करके अपने फ़ायदे के लिए लाती है। तो सोचो भाई कितनी जल्दी उसकी जो है प्रेयर एक्सेप्ट होगी, है ना। अब देखो भाई मैं कुछ भी उसको वो कर्ज नहीं दे रही हूँ कि ऐसा नहीं वैसा नहीं, बट जब तुम किसी माँ की हाई ले रही हो और खुद भी जो है माँ बनने के लिए प्रे करवा रही हो, तो ये तो गलत बात है ना टाटू जी। अच्छा टाटू जी की एक बात सुनकर मुझे बड़ी हंसी आई। टाटू बोल रहे थे कि अरे ऐसा क्यों करवाया, देखो ऐसा नहीं मुझे अच्छा लगता, ये जो बीच में आ रहा है ये बोर्ड वो मुझे नहीं अच्छा लगता है। तो गुटकू कहता है कि गाँव में तो ऐसे ही घर होते हैं, गाँव में यही होता है, जब ये बन रहा था तब मैं घर पे नहीं था। मतलब इसको ऐसा नहीं अच्छा लग रहा है, बिहेव ऐसे कर रही है जैसे कि आ, सोने की चम्मच से खाती है बचपन से ही, मतलब एकदम करोड़पति अमीर घर में पैदा हुई है। चल नौटंकी, पीले बल्ब जला कर रहते थे और अभी नौटंकी आ रही है बहुत ज्यादा अमीर बनने के बाद। झूठी कहीं की, तुम तो दिखा रही थी तुम्हारा घर कैसा हुआ करता था और कैसी कैसी मुसीबतें झेली थी, और बोल रही कि मुझे ये सब अच्छा नहीं लगता है।
ऐसे बिहेव कर रही जैसे यूएस में पैदा हुई है और करोड़पति घर में पैदा हुई है, कभी उसने ये सब देखा ही नहीं। मतलब कम नौटंकी किया करो भाई, इतनी नौटंकी तो मैंने किसी की नहीं देखी। ये जो नए नए अमीर होते हैं ना, नई नई जो किसी ने मस्त शायरी लिखी थी लेकिन मेरे पुराने वीडियोस पे थी, आप लिख देना वापस से कि तुम्हारा लहजा बता रहा है कि तुम्हारी दौलत नई नहीं है, ऐसा कुछ था ना समथिंग, तो ऐसा ही था कुछ। अच्छा एक और बात आपने नोटिस करी होगी, फर्क देखा होगा कि घर होता है ना, वहाँ पे घर वालों को घर वाले की तरह ही ट्रीट किया जाता है, मेहमानों की तरह नहीं। मेहमान तो खैर भगवान का रूप होता है, मेहमानों को भी अच्छे तरीके से ही ट्रीट किया जाता है ना। हमारे आ, हमारे यहाँ पे तो यही होता है ना, इंडियंस में हमारी मेंटेलिटी कैसी रहती है कि मम्मी जो होती है ना, एक जो क्रॉकरी का सेट रहता है ना, वो रख देती है अलग से, ये बोलकर कि मेहमान आएंगे तब मेहमान इसमें खाएंगे, क्योंकि अतिथि देवो भव का हमारे यहाँ पे रिवाज है इंडिया में, ठीक है। ऐसा ही होता है ना हर जगह, मेहमान को भी अच्छी तरीके से ही ट्रीट किया जाता है, लेकिन घर पे थोड़ी घर वाली वाइब होनी चाहिए, जो कि गुटके के घर पे थी। वो लोग कैसी प्लेट्स यूज़ करते हैं, डिस्पोजेबल प्लेट, और गुटके के घर में जितना भी खाना सर्व किया गया था वो जो घर पे बर्तन यूज़ किए जाते हैं उससे किया गया था, क्योंकि भाई उनको भी पता है कि बर्तन जो है कितना ही टाइम लगेगा वॉश करने में, लेकिन ये जो डिस्पोजेबल प्लेट है वो नुकसान भी करती है, प्लस जो है पैसों की बर्बादी ही है। लेकिन अब टाटू जी आ गई है तो टाटू जी देखना डिस्पोजेबल प्लेट यहाँ पे भी ले आएगी, क्योंकि घबराहट होती है बर्तन देखकर, फिर आप लोग बोलते हो कि कुछ काम नहीं करते। अब हमारे पास तो जो है चालाकियाँ है कि कैसे काम करने से बचे, इस बात के भी हम सौ तरीके आपको सिखाएंगे फ्रेंड्स। ओके टाटू। और भाई कितनी बड़ी महारानी है ये, चाय पीनी थी ना तो बोली थी फ्रेंड्स चाय पीने का बहुत मन कर रहा है, तो भाई खुद से बाहर बला बना ले जाकर किचन में, मेहंदी लगाई है तुम्हारे हाथों पे जो चाय नहीं बना पाओगी। और ऐसे बिहेव कर रही है जैसे कि दस बारह साल की बच्ची। भाई तुम अपना काम खुद से नहीं कर सकती हो? हाँ इतना भी, इतनी भी क्या आलस है तुम्हारे अंदर, इतना कौन सा पहाड़ खोद आती हो तुम जो इतना थक जाती हो। फ्रेंड्सू एडिटिंग करनी रहती है फ्रेंड्सू, आपको तो पता ही होगा लहर आई थी तो गो दो घंटे हम जो है उससे बात नहीं कर पाए फ्रेंड्सू, तो उसको बुरा लगा था, तो गुटकू जो है वो बोल रहे थे कि काम तो करना पड़ता है ना फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्सू हम एहसान करते हैं आप लोगों पर एडिटिंग करके फ्रेंड्सू, ओके टाटू। अच्छा ये ये जो धा ये जो रोना गाना रहता है कि काम करना पड़ता है, तो भाई काम तो तुम खुद के लिए ही करते हो। और ये इन्फ्लुएंसर का तो मैं देख रही हूँ कि आजकल धमकियाँ भी दे रहे हैं कि मैं ब्लॉग नहीं अपलोड करूंगी। भाई अगर नहीं अपलोड करोगे तो भी धरती जो है ना गोल गोल ही घूमती थी, और अपलोड करोगे तो भी धरती गोल गोल ही घूमेगी, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। तीन टाइम जो है लोग खाना खाते हैं, बहुत सारे लोग दो टाइम खाते हैं, सुबह शाम, ब्रेकफास्ट को ये लोग स्किप कर देते हैं। तो अगर तुम नहीं भी करोगे तो भी वही वो करेंगे। रोज इंसान नहा धोकर पूजा पाठ करके ऑफिस जाते हैं, तुम करोगे नहीं करोगे तो सेम रूटीन ही वो फॉलो करेंगे, ठीक है। तो सो इसमें नुकसान तुम्हारा है ना कि उन लोगों का। तो ये जो एहसान जताना, एक जो है ना सरोज करके जो इन्फ्लुएंसर है जिस पर मैंने वीडियोस बनाए थे, वो भी आजकल वही कर रही है कि भाई मैं जो हूँ अभी व्लॉग नहीं बनाऊंगी क्योंकि भाई उसको क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है। ये अच्छा है कि तुम लोगों को जितना सुनाना है तुम सुना दो, लेकिन ऑडियंस जब तुमको जो है सही बात के लिए क्रिटिसाइज़ करे तो तुम लोगों को मिर्ची लग जाती है। ऐसे कैसे चलेगा दीदी?
खैर ये टाटू नालायक है, ये इसने अपने व्लॉग में चार पांच बार बोल दिया कि हमारी भी मेमोरीज है गुटकू, तुम्हारी जैसे मेमोरीज है, हमारी भी मेमोरीज है, भाई भाभी ये वो वो अम्मी पापा के साथ हमारी भी मेमोरीज है <laughs> मेमोरीज, ठीक है। तो चार पांच बार तो इसने यही बोल दिया कि उसको अपनी मम्मी की बहुत याद आ रही है ना। जो छोटे बच्चे जाते हैं ना, जैसे हम मामा के घर जाते थे बचपन में, तो फिर रात में रोने लगते थे कि मम्मी मम्मी करके, अकेले जब जाते थे नानी के घर पे जिद करके, तो मम्मी को याद करके रोते हैं ना, सेम गुट ये rasgulli की जो है अभी सिचुएशन है। ये तो इसको, इसकी तो नौटंकी है, ये कोई इनोसेंट है नहीं। हम तो उस टाइम पे भी बचपन में तो इंसान इनोसेंट होता है कि मम्मी के बिना नींद नहीं आती वगैरह वगैरह, तो रोते हैं बच्चे। लेकिन जब इंसान बड़ा हो जाता है तब तो मैच्योर हो जाता है और इतना कुछ नहीं रहता है। जब मैं, मुझे याद है कि मैं लगभग मैं फोर्टीन ईयर्स की थी ना, तब तक मैं अपनी मम्मी के साथ ही, मतलब एक घंटा मुझे अपनी मम्मी के साथ सोना ही पड़ता था हग करके उनको, ठीक है, तब तक मुझे नींद नहीं आती और उनका हाथ जो है उनको मैं तकिया बना के यूज़ करती, तो ऐसे होता है ना, तभी मुझे नींद आती थी। फिर जैसे ही मैं हॉस्टल में गई तो फिर वो आदतें छूटने लगी। शुरू शुरू में बहुत रोना आता था, लेकिन फिर आदतें छूट गई और अब तो ऐसा है कि भाई अभी मेरे रूम में मैं सोती, मम्मी अपने रूम में सोते हैं। तो ऐसा हो जाता है ना कि भाई ठीक है, एक एज होती हर एक चीज़ की, फिर आदत पड़ जाती है, इंसान जो है भाई थोड़ा बहुत बदल जाता है। लेकिन ये ऐसा है कि ये अभी भी ऐसा दिखाती है कि बच्ची एकदम अम्मी की याद आ रही है। और जब गुटकू रहता है चार चार महीने, तब गुटकू को ये नहीं अलाउ करती है। गुटकू कुछ भी करता है तो एकदम पैसिव एग्रेसिव वे में बोलती है कि हाँ हाँ मैं तो तुम्हें यहाँ जबरदस्ती रह रख रही हूँ ना, हाँ हाँ हाँ, ऐसा ताना मार देती है। तो गुटकू कभी भी अपने पेरेंट्स को वहाँ पे याद नहीं कर सकता है, वो भी ऑन कैमरा। लेकिन ये जो है चुई मुई छः आठ दस साल की चालू अप्पी ये कर सकती है। खैर ये इतनी नालायक है ये और उसका गुटखाखोर पति, ये एक बेचारा गूंगा बहरा था, उसका मजाक बना रहे थे, हंस रहे थे और वो कंटेंट बनाकर दिखा भी रही थी वो जो गूंगे आदमी को, बेचारा जो एकदम लाचार था, बोल नहीं पा रहा था। उसको ऐसे इंसानों पर मुझे इतना गुस्सा आता है ना कि भाई जो इंसान लाचार है बेचारा, जो कुछ नहीं वो बोल पा रहा, कुछ भी कर पा रहा है, उसका मजाक क्यों उड़ाना है तुम्हें। हाँ, लेकिन इसको बहुत अच्छा लगता है, उसको लगता है कि ऐसा करके वो बहुत अच्छे दिखेंगे, लोग जो है बहुत तारीफ करेंगे। भाई भाई ना तो तुम्हारी ऐसी नौटंकियों से लोग इंटरटेन हो रहे हैं, ना ही किसी को ऐसी चीज़ें पसंद आती है। तो ऐसा किसी को परेशान करना बंद कर दो, स्पेशली जो डिसेबल इंसान है, जो कि बेचारा ना तो बोल सकता है ना ही सुन सकता है। अभी उनको तो भाई अपना कंटेंट बनाना है, चाहे सामने वाले की जैसी भी कंडीशन हो, उनको क्या ही फ़र्क पड़ता है, है ना। अच्छा जी, और मैं पिछले पॉडकास्ट में ही बता चुकी हूँ कि ये जो टाटू है ना, हमेशा अपने काम को लेकर मतलब बढ़ा चढ़ा कर बातें करती है ना, कि भाई फ्रेंड्स अभी हमें जो है ये करना बाकी है, फ्रेंड्स हमें अनबॉक्सिंग करनी है, ये करनी है, वो करनी है। मतलब अनबॉक्सिंग ना हो गई, सोचो कि पहाड़ तोड़ना है। अब गुटखा खोर देखो, गुटखा खोर को तो कैसे ही कदर होगी किसी चीज़ की, क्योंकि गुटखा खोर तो को तो जो है ना सीधा सिल्वर की स्पून में खाना मिल रहा है बिना कुछ किए, है ना। तो गुटखा खोर को कैसे किसी चीज़ की, किसी काम की कदर होगी। बोल रही थी कि ये देखो पार्सल तुम्हारा यहाँ पर भी पीछा नहीं छोड़ रहे, मतलब मुफ्त में सामान मिलता है बहुत बार, तो ये लोग पूरी मंडली को लेकर जाते हैं, टोलकी को लेकर सूट लेकर आ जाते हैं कहीं जगह से, तो ये पार्सल उनको बोझ लग रहे हैं। तो भाई देखो जो पीआर भेजते ये है तुम्हारी <laughs> उनके सामने औकात, बोझ लगता है तुम्हारा भेजा हुआ सामान, और ये लोग फिर भी जो है बेशर्मों की तरह भेजते रहते हैं। भाई कोई ज़रूरतमंद है, और उसको अगर कुछ दोगे या तो उसको कुछ वो कर दो और फिर जो है वीडियो बना के अपलोड करो तो भाई उसकी ब्लेसिंग भी मिलेगी, वो बात अलग है, प्लस तुम्हारा पॉजिटिव पीआर भी होगा। लेकिन नहीं, ऐसे ही जो है अनग्रेटफुल इन्फ्लुएंसर से ही उनको बेइज्जत होने का शौक रहता है तो भिजवाते रहते हैं। खैर हर किसी की अपनी अपनी चॉइस है, अब क्या ही कर सकते हैं। अच्छा, जो ये एडिटिंग का रोना गाना कर रही है, अगर ये ड्राइवर को साथ लाई है प्लस वो जो दूसरा एक हेल्पर है gutka king का दोस्त जो था, तो उन दोनों को लाई है तो भाई वो एडिटर को लाने में क्या दिक्कत थी? एडिटर को क्यों नहीं लाई? हाँ, एडिटर को भी ला सकती थी ना। अभी एडिटिंग का रोना रोई थी, क्या मैं एडिटिंग करना रहता है? इसका भी मेरे पास जवाब है, मैं आपको बताती हूँ। अब देखो, एक तो उसको अच्छा लगता है नहीं ससुराल में, दूसरा उसको बाहर घूमने भी जाने का बहुत शौक रहता है, तीसरा वो करे तो करे क्या जिससे लोगों से उसको कम मिलना पड़े और घर का काम करना पड़े। बहाना क्या होगा? एडिटिंग। अब एडिटिंग बहाना है भाई कि एडिटिंग कर रही तो घर का काम नहीं <laughs> करेगी, है ना। तो बहुत सारी चीज़ों से वो छटक सकती है छः छः आठ आठ घंटे एडिटिंग के नाम पर कि भाई वो काम कर रही है। तो बहुत शानी है ये rasgulli, जितनी दिखती है ना कि बहुत भोलू सी, भोलू नहीं है। जब ड्राइवर को ला सकती तो एडिटर को क्यों नहीं ला सकती भाई, लेकिन चालू पी है। खैर ये घूमने के इतनी ज़्यादा शौकीन है ना, gutka king फ्रूट लेने जा रहा था, वहाँ पे भी पीछे चली गई, फ्रूट लेने जा रहे थे कहीं तो अकेले जाने थे। और इतना क्या घबराहट हो रही है घर पे रहने में, जब मुंबई होती है तब तो रहती लेती है घर पे अकेले अकेले। बहुत ज़्यादा ये बहुत नौटंकी, और ऐसा लग रहा है कि इसके घर में चाहे कांटे लग रहे हैं उसको रहने में, कुछ भी। अच्छा जी, उसके बाद जो है ये gutka king की एक बात अगर आपने नोटिस करी होगी जो कि मैंने करी थी, ये अपनी बीबी को बाजी बोल रहा था। अब बाजी क्या होता है? बड़ी बहन, है ना। ये अपनी दीदी को भी बाजी बोलता है ना gutka king की, मेरी बाजी आने वाली है सऊदी से, तो बाजी होता है मतलब बड़ी बहन है उससे, ठीक है। तो rasgulli को बोल रहा था कि ये जा रही फुकसाना बाजी और ये जा रही है डब्बा बाजी, बड़ी बहन। तुम्हारी बहन है तुम्हारी बीवी? <laughs> कुछ भी मतलब बीवी को कौन बहन बोलता है, ठीक है। ये आपस में बेटा बेटी बोल देते हैं, बेटा है तू मेरा, मेरी बेटी है, लेकिन अब तो बहन भी बोल रहा है, मतलब कुछ तो शर्म करो। पति पत्नी के पवित्र रिश्ता होता है, भाई बहन का अलग रिश्ता होता है। ये पति पत्नी के रिश्ते को भाई बहन का रिश्ता क्यों बना रहे हो बेशर्मो। खैर उसके बाद gutka king ताना मार रहा था rasgulli को कि ये वो चेयर है, जब वो लोग प्लॉट पे जाते हैं ना प्लॉट देखने के लिए, वहाँ पे एक सड़ी हुई चेयर रहती है, तो बोलता है कि ये वो चेयर है जो मुझे शादी के दिन बैठने में मिली थी। हाँ वैसे बात तो सही थी। जो टेबल था बाप रे, वो जो जिसमें होल थे ना बहुत ज्यादा, लकड़े का टेबल था एकदम एकदम जूना सा, और उसमें बहुत सारे होल थे, उसमें gutka king को खाना मिला था, और भी छोटी सी प्लेट में स्टील की जो रहती है ना गोबा वाली, जिसमें गोबा मतलब कि <laughs> गोबा का हिंदी नहीं आता भाई, लगा लेना अपने आप, मतलब बर्तन थोड़ा पिचक जाता है ना, पिचक जाता है, तो उस टाइप की रकाबी में उसको खाना खाने मिला था। तो gutka king ताना मारा था कि मुझे अपनी शादी में जो है ये चेयर मिली थी बैठने में। भाई शादी में जो मिला था मिला था, उसके बाद तो बहुत वसूल रहे हो तुम पिछले डेढ़ साल से। शादी तो खैर ठीक थी जैसी भी थी। लेकिन rasgulli की शादी जब मैं याद करती ना, मुझे बड़ी हंसी आ रही आ रही आती है। एक तो जनाब का वो वेलकम, दूसरा मैडम का या या हियो हियो <laughs> वो इंग्लिश बोलकर जानबूझ के वो क्लासी दिखने का नाटक करना गांव वालों के सामने, बहुत हंसी आती है मुझे सच में। और तीसरा जब विदाई हो रही थी तब इतना रोना गाना, इतना रोना गाना, भाई gutka king के पेरेंट्स को रोना चाहिए था क्योंकि असली विदाई तो उसके बेटे की हुई है, rasgulli की नहीं। भाई आपने बहुत सब कुछ अच्छे से किया, मत रो मत रो, और जनाब उसके जो है गोद में सर रख के रो रहे थे। भाई इतना हंसी आता है ना उस दिन, तो मुझे थोड़ा ऐसा लग रहा था कि विदाई देख कर कि अरे यार देखो अभी हो गई, ये कितनी डाउन टू अर्थ लड़की है, आ, ये इसने गांव वाले से शादी कर ली वगैरह वगैरह। लेकिन जब पता चला कि भाई ये तो घर जमाई लेकर जाएगी, तो असल में तो रोना तो gutka king के पेरेंट्स को चाहिए था कि इकलौता बेटा जो है <laughs> वो घर जमाई बन के जाने वाला है। खैर, लेकिन जो गुटको ने ताना मारा था उस पर उसको जवाब देना चाहिए था कि भाई जितनी तुम्हारी औकात है उस हिसाब से दिया था तुम्हें बैठने के लिए, है ना, घर जमाई कहेंगे। अच्छा जी, ये जो rasgulli अपनी फुफ्फी को सूट दिला रही थी दिखा दिखा कर वो शॉप से, पहली बात तो अगर साल में एक बार कोई त्योहार है तो तुम अच्छे से जहाँ से तुम अपने लिए कपड़े ले रही हो वहाँ से फुफ्फी के लिए नहीं ले सकती थी। मीरा रोड की जब शॉप में से ले रही थी वहीं से ले लेती थी जहाँ से खाला के लिए लिए थे। वैसे तो ये लोग बहुत भेदभाव करते हैं अम्मी खालाओं में, खालाओं से अपना बहुत सारा काम निकलवा लेते हैं, कंटेंट में उनके बच्चों को यूज़ करते हैं, लेकिन जब कुछ बारी आती है दिलाने की, या तो पीआर का सामान पकड़वा देते हैं या तो सस्ता सा कुछ लेकर दे देते हैं। तो वो मीरा रोड की शॉप से ही दिलवा देती थी फुफ्फी को, है ना, लेकिन नहीं। और शर्मिली जी जो है ना, उनकी जब जाएगी ना देख लेना उसकी खाला बहुत कुछ भेजेगी। शर्मिली जी को इतनी शर्म नहीं है कि भाई साल में एक बार जो है अपनी ननद के लिए कुछ भिजवा दिया जाए, ननद को जो है कपड़े ही अच्छे से भिजवा दिया जाए। नहीं, शर्मिली जी को खाली लेना आता है, देना नहीं आता कुछ भी। ये जो है खूबी है शर्मिली जी की। फ्रेंड्सो ऐसी बात नहीं है। अब देखिए अम्मी तो बोल रही थी कि टाटू लेकर चली जाओ, तो फ्रेंड्स आपको तो पता ही है हमारे पास कितना सारा सामान था, तो सामान लेने के लिए जगह नहीं थी, तो फ्रेंड्सो इसीलिए नहीं लाए। देखो हमने दिलवा दिए ना, अम्मा को दिलाए, फिर जो है अपनी फूफी को दिलाए, तो ऐसे काम हम करते रहते फ्रेंड्सू। ओके टाटू, चलिए फिलहाल के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट पॉडकास्ट में। अपना ध्यान रखिएगा, बाय बाय।